जय हिंद दोस्तों। G-7 समिट हुआ, पूरी दुनिया का मीडिया, इंडियन मीडिया को छोड़ के, इंडियन मीडिया वैसे भी बहुत ही लिमिटेड वे में गायें और सुअर और तिलक तराजू और पता नहीं इन सब चीज़ों से बाहर नहीं निकलता। अगर आप जेन्युइनली देखें तो दुनिया के सबसे ताकतवर देश कहे जाने वाले G-7, देशों का समूह कहे जाने वाले G-7 का वर्ल्ड समिट हुआ। ब्रिटेन के अंदर हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ, मैं उस चीज़ में नहीं जा रहा, लेकिन मैं जिस मामले में इसका डिस्कशन हुआ या जो इसकी पूरी पेरिफेरी थी जिसके अंदर इसको डिस्कस किया गया, मैं उस पर आज बात करने जा रहा हूं। इसका एक डिटेल्ड होगा, एनालिसिस होगा, जैसी कि मेरी आदत है, और छोटा सा इसका एक इंट्रोडक्शन भी दूंगा, बना कैसे और इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे और क्या वो ऑब्जेक्टिव्स आज भी रेलेवेंट हैं, वो डिस्कस किए जाएंगे, और क्या इसमें चेंज की सुधार होने की जरूरत है। और सबसे बड़ी बात ये कि जिस ऑब्जेक्टिव के साथ इसे देखा जा रहा था चाइना, तो क्या ये चाइना के अगेंस्ट खड़ा हो पाएगा, ये चीज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये टॉपिक डिस्कस करें उससे पहले मैं आपको छोटी सी एक इंफॉर्मेशन दे दूं कि कोरोना पीरियड के अंदर हालात ख़राब हैं, क्लास लेने नहीं जा सकते, 300, 400, 500 बच्चों की क्लासेस जो भीड़ भरी होती हैं, हवा भी पास नहीं होती और एक की छोड़ी हुई हवा जो है, सांस जो है वो दूसरे की बॉडी में जा रही होती है। तो ऐसी सिचुएशन में दोस्तों कोचिंग बंद पड़े हुए हैं और उम्मीद है कि एक साल तक खुलेंगे भी नहीं, खुलेंगे भी तो खतरा बना रहेगा। तो ऐसे में आपकी पढ़ाई को डिस्टर्ब ना करें। NCERT का बेसिक कोर्स हमारे पास ज्वाइन करें। किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की NCERT का बेसिक कोर्स ज्वाइन करके किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में पूछी जाने वाली GS को आप यहां प्रिपेयर कर सकते हैं। यूपीएससी और पीसीएस की जो एग्जाम्स होंगे उसका पीटी और मेंस का जो बेसिक है वो हम यहां कवर करवाएंगे। तो इसलिए दोस्तों अगले हफ्ते शुरू होने वाले बैच के लिए जल्दी से जल्दी रजिस्ट्रेशन करें, हमसे जुड़ें ताकि आप पीछे ना रह जाएं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात इसकी फीस, हम लोगों ने इसकी फीस 500 रुपीज़ पर मंथ रखी है ताकि इससे किसी की पॉकेट पे बुरा असर ना पड़े या दबाव ना पड़े, बुरा असर तो खैर क्या कहेंगे, दबाव ना पड़े और हमारा भी जो खर्चा है इस ऑर्गेनाइजेशन को चलाने का वो निकल जाए। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, जल्दी से जल्दी दिए गए नंबर्स पर कॉल करें और इन्फॉर्मेशन लें। अब आ जाते हैं दोस्तों G-7 के ऊपर। ग्रुप 7 कंट्रीज का एक पूरा एनालिसिस छोटा सा देख लेते हैं और यहीं पर एक बात छिपी होगी कि क्या ये G-7 चाइना को काउंटर कर पाएगा, क्योंकि असलियत में डिबेट और डिस्कशन तो चारों तरफ हवाओं में यही थी। चारों तरफ जो डिबेट और डिस्कशन थी वो यही थी कि क्या ये काउंटर कर पाएगा।
आंसर है, देख लेते हैं। असलियत में समस्या को समझिए कि ये जो G-7 था ये बना क्यों था। असल देखिए, असलियत में G-7 बना था इस इलाके को लेकर। इस इलाके के अंदर अगर आप देखेंगे तो ये पूरा रीजन जो है ये ट्रेड रूट के नाम से जाना जाएगा, साथ में ये ऑयल एंड गैस रिसोर्सेज के लिए जाना जाएगा, और तीसरा यहां पर इजराइल का एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू होगा, समझे। और ये सबसे बड़ी बात दुनिया के जो वर्ल्ड ट्रेड है, दुनिया का जो व्यापार है, उसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वर्ल्ड ट्रेड यानी दुनिया के व्यापार के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ऐसी सिचुएशन में जब ये वर्ल्ड ट्रेड यानी दुनिया के व्यापार के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, या दूसरी सिचुएशन में अगर आप देखें तो यहां इस जगह पर एक डिस्प्यूट क्रिएट हुआ। डिस्प्यूट ये था कि 1973 के अंदर, 1973 के अंदर यारकीपुर या एक जो भी उनकी इजरायली लैंग्वेज में हो, वो अरब इजरायली वॉर शुरू हुआ। अरब इजरायली वॉर शुरू हुआ, इजरायली वॉर शुरू हुआ। और खास बात यह है, ये पहला और आखिरी ऐसा वॉर था जिसमें ऐसा लगा कि Israel was going to lose, Israel हारने जा रहा है। क्योंकि ये पुराना एक त्योहार होता है, त्योहार पे इजराइल की आर्मी जो है वो छुट्टी वुट्टी पे गई हुई थी और उसकी इंफॉर्मेशंस भी या इंटेलिजेंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी नहीं प्रूव हो पाई थी, इस वजह से कहीं ना कहीं उसकी हालात खराब हो गई थी। ऐसी सिचुएशन में जब ये अरब इजरायली वॉर शुरू हुआ, समझे, तो इजराइल हारता हुआ नजर आया। तो यहां अमेरिका ने अभी तक जो इजराइल को चोरी छिपे या हल्के फुल्के हथियार दे रहा था या यूरोप की मदद से हथियार दे रहा था, declared about direct supply of, declared about direct supply of arms and ammunition to Israel, arms and ammunition to Israel. ये असलियत में, ये समझिए मामला क्या है, ये असलियत में जब ये देखा कि इजराइल हार रहा है तो अमेरिका जो आज तक इजराइल को फ्रंट लाइन स्टेट के लिए इस्तेमाल कर रहा था, उस वो एकदम से दुनिया के सामने आके कहता है इजराइल को हारने नहीं दूंगा, सारे हथियार प्रोवाइड करूंगा। यानी यूं कहें कि real face of America came out in open. America का जो असली चेहरा था इजराइल को लेकर वो सबके सामने आ गया।
यहां अरब इजराइल वॉर में अरब्स का जो है भाई, इजराइल का और जूस का जो है वो तो एक सेंटिमेंट है ही है। अरब सेंटिमेंट एक तरफ है, अरब सेंटिमेंट एक तरफ हो गया, और कहीं ना कहीं पॉलिटिकल डिसीजंस या यूं कहें political objectives of western countries दूसरी तरफ हो गए। सऊदी अरेबिया ने जब यह देखा कि अमेरिका ये डिक्लेयर कर चुका है, तो सऊदी अरेबिया ने अपने अरब कंट्रीज के साथ मिलकर यह डिक्लेयर किया कि no supply of oil and gas, of oil and gas to western countries. साफ बात है कि जो भी वेस्टर्न कंट्रीज हैं अमेरिका के देश के साथ हैं, हम उनको ऑयल और गैस सप्लाई नहीं करेंगे। नतीजा क्या हुआ, जो ऑयल और गैस के जो प्राइसेस थे वो आसमान छूने लगे। ऑयल गैस के प्राइसेस आसमान छूने लगे और इसी को ऑयल एम्ब्रोग्लियो कहा जाता है, एक संकट कहा जाता है, तेल संकट। और गजब तेल संकट था, पूरी इकोनॉमी औंधे मुंह गिरते हुए नजर आ रही थी। ऐसा नजर आ रहा था कि पूरी दुनिया की जो अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी है, वो डूबने वाली है। जब यह नजर आने लगा कि पूरी अर्थ की, दुनिया की इकोनॉमी यानी अर्थव्यवस्था डूबने जा रही है, तो यहीं से जो सिचुएशंस है ना दोस्तों, वो बदलने लगी। और पहली बार, पहली बार दुनिया के जो इकोनॉमिकली डोमिनेटिंग कंट्रीज थे, आर्थिक तौर पर मजबूत देश थे, ताकतवर देश थे, उन्होंने एक साथ आकर इस मामले में डिस्कशन करना सही समझा। और यहां पर 1975 में, 1975 में सिक्स कंट्रीज, जो छह देश थे जो डेमोक्रेटिक थे, जो डेमोक्रेटिक थे यानी लोकतांत्रिक थे, जो इंडस्ट्रियलाइज्ड थे, जो औद्योगिकृत थे, जो डेमोक्रेटिक थे, जो औद्योगिकृत थे, समझे, dominance over world economy, economic power थे, इकोनॉमिक पावर थे, आर्थिक शक्ति थे, और डोमिनेंस ओवर वर्ल्ड इकोनॉमी, दुनिया के डोमिनेंस ओवर वर्ल्ड इकोनॉमी, दुनिया के अर्थव्यवस्था पर उनका प्रभाव था, दबदबा था। कौन कौन? जापान, टाइगर ऑफ एशिया, गजब, सबसे पहला इंडस्ट्रियलाइज तो यही था ना। सोच कर देखिए, आज भी चाइना से ज्यादा बड़ी छोटी इकोनॉमी थोड़ा ना है, चाइना को बढ़िया टक्कर दे रहा था। अब चाइना क्योंकि बड़ा है, ताकतवर हो चुका है, मास वॉल्यूम हर चीज ज्यादा है, और जापान की जो पॉपुलेशन है वो बूढ़ी हो रही है, वरना जापान तो तूफान मचा चुका था। चाइना उस समय पर भूखा मरने के अलावा कुछ नहीं कर रहा था, बहुत बुरे हालात थे। वही हालात इंडिया के थे। हाँ, चाहे पाकिस्तान को जो है आपने धूल चटा दी थी और इंडिया अभी पॉलिटिकल टर्मोइल में चल रहा था। इटली ताकतवर देश था, फ्रांस ताकतवर देश था, जर्मनी ताकतवर था, यूनाइटेड किंगडम ताकतवर था और अमेरिका तो था ही। तो ये हुए जी सिक्स। लेकिन अगले साल इसमें कनाडा को भी जोड़ लिया गया, तो अब हो गए G-7। दुनिया के सबसे पावरफुल ताकतवर देश, जो दुनिया की इकोनॉमी पे कंट्रोल रखते हैं, जो सबसे ज्यादा प्रोडक्शन करते थे, सोचकर देखिए, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन करते थे, पैसा सबसे ज्यादा इनके पास था, इंडस्ट्रीज सबसे ज्यादा इनके पास थी, टेक्नोलॉजीज सबसे ज्यादा इनके पास थी, ट्रेड सबसे ज्यादा ये करते थे, सब जगहों पर इनका कंट्रोल था। और सबसे बड़ी बात, इस ऑयल एंड गैस मार्केट के भी सबसे बड़े उपभोक्ता यही देश थे, यही देश थे। तो सोचकर देखिए, ये सारे इकट्ठे होकर मिलते हैं और इन्होंने डिस्कशन करना शुरू किया। एक बहुत ही अनऑफिशियल सा ग्रुप है ये। ऐसा है जैसे स्कूल के सारे टीचर्स मिलकर डिस्कशन करने लग जाते हैं कि स्कूल को आगे कैसे बढ़ाएं, कॉलेज के जो लीडर्स हैं वो डिस्कशन करने लग जाएं कि कॉलेज को आगे कैसे बढ़ाएं, या सारे बिजनेसमैन मिलकर इकट्ठा डिस्कशन करने लग जाएं कि ऐसे क्या बढ़ाएं। बस डिस्कशन करते हैं, डिबेट होती है, डिस्कशन होता है और पॉलिसी जो भी आगे पीछे शिफ्ट हो उसको करके ये लोग बस, कोई हेडक्वार्टर नहीं, कुछ नहीं, बस मिलते हैं साल में एक बार, साल दो साल जो भी है। जब ये दो देश मिलते हैं तो असलियत में वर्ल्ड इकोनॉमी को कैसे डायरेक्ट किया जाए उसके ऊपर ये डिस्कशन करते हैं और वही डिस्कशन आगे जाकर दुनिया की इकोनॉमी को डिसाइड करती है। G-7 countries. अब ऑब्वियस सी बात है, धीरे धीरे आगे बढ़े, 1997 के अंदर रशिया इसमें शामिल हो जाता है, लेकिन 2014 के अंदर अगर आप देखोगे इस इलाके पर रशिया ने कब्जा कर लिया, इसे क्रीमिया कहते हैं। तो क्रीमिया पे जैसे ही कब्जा किया तो रशिया बाहर, पहले जी एट हो गया था, फिर दोबारा से G-7 हो गया, काम खत्म।
यहां तक तो एक ये सिंपल डिस्कशन है कि क्या अमेरिका आगे बढ़ेगा या मतलब G-7 कंट्रीज किस तरीके से डेवलप हुई। लेकिन अब बना कब था ये? 1975 में। कितने साल हो चुके हैं? 25, 10, 25, 20, 25, 45, 46 साल, 46 इयर्स। यानी अगर आप देखेंगे, हंसने की जरूरत नहीं, मेरा मैथ्स थोड़ा कमजोर है, तो अब 40, 45, 46 इयर्स अगर आप देखते हैं यहां हो चुके हैं। तो 46 इयर्स में दुनिया में क्या बदलाव आया वो देखिए। जिस टाइम पर यह बना तो उस टाइम पर कोल्ड वॉर चल रहा था और कोल्ड वॉर में यूएसएसआर भी था, समझे। ऐसे में ये जो G-7 था वो असलियत में इकोनॉमिक पावर्स तो थी ही थी, इकोनॉमिक पावर्स यानी आर्थिक शक्तियां तो थी ही थी, साथ में ये एक सिग्नल भी था, सिग्नल टू यूएसएसआर ब्लॉक, समझे। और सबसे बड़ी बात यह है, उस टाइम पर इनके अलावा ये जेन्युइनली इकोनॉमिक पावर्स थी और इनके सामने कोई दूसरी पावर खड़ी नहीं थी। तो इसीलिए जब ये कंट्रीज खड़ी होती थी तो इनको, इनका पूरी दुनिया पर दबदबा दिखाई देता था। यस, लेकिन आज अगर आप 2021 में देखते हैं तो यहां आप ब्रिटेन को देखेंगे तो ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी। जर्मनी भले ही इकोनॉमी स्ट्रांग है, इकोनॉमी स्ट्रांग है, प्रोडक्टिव है। फ्रांस की इकोनॉमी स्ट्रांग है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। यूनाइटेड किंगडम की इकोनॉमी ओके है लेकिन स्ट्रांग नहीं है। यहां यूनाइटेड किंगडम अपनी एग्जिस्टेंस के लिए ब्रेग्जिट का मामला अपना रहा है। इटली दुनिया के सबसे बुरी दुर्गति होते हुए यूरोप के सबसे कमजोर और गरीब देशों में से एक माना जा रहा है। और 2008 के आसपास जब रिसेशन आया तो इस हालत के अंदर, रिसेशन के अंदर पिग्स नाम का एक वर्ड चला था, पोर्टुगल, स्पेन, इटली और ग्रीस, ये चार देश पिग्स कंट्रीज जिनकी इकोनॉमी डूब रही है, हालात खराब हैं, बिल्कुल बुरे सिचुएशन से ये निकल रहे हैं। तो यानी किसी समय की इकोनॉमिक पावर आज के दिन कंगाल हो चुकी है।
किसी टाइम की इकोनॉमिक पावर आज के दिन कंगाल हो चुकी है और इटली की हालत तो ये है कि वो चाइना पर इतना ज्यादा डिपेंडेंट है कि जो जी ट्वेंटी समिट चाइना में होने जा रहा है, इटली उसके बारे में साफ कह चुका है कि वहां पर हम वर्ल्ड इकोनॉमी पे डिस्कस करेंगे, एंटी चाइना कोई चीज डिस्कस करने वाले नहीं है। अब ऐसी सिचुएशन में इटली की हालत देख सकते हो। अब ऐसे में अगर आप देखेंगे जापान, जापान एक डिक्लाइनिंग इकोनॉमी है जो कि एजिंग पॉपुलेशन से जूझ रही है और कहीं ना कहीं जो किसी टाइम पर वर्ल्ड लीडर होती थी, आज के दिन इसे दुनिया के ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ रहा है कि मेरे पास जो पैसा है वो मैं आपके देश में इन्वेस्ट करता हूं, मुझे रिटर्न्स मिलते रहेंगे ताकि इकोनॉमी चलती रहे। उसके बाद अगर आप देखेंगे सबसे ज्यादा जो बड़ा और ड्रास्टिक चेंज इस दुनिया की इकोनॉमी में इस 50 साल में हुआ है, चाइना, राइज ऑफ चाइना। अगर राइज ऑफ चाइना देखते हैं और इन G-7 कंट्रीज जिसके अंदर USA, US, UK, France, Germany, Italy, Japan और कनाडा, खास बात यह है कि अगर एक यूएसए को हटा दिया जाए तो इन सबके जीडीपी से चाइना का जीडीपी ज्यादा होगा। इंडस्ट्रियलाइजेशन के नाम पे देखा जाए तो इसकी इकोनॉमी कहीं ज्यादा बड़ी है, कहीं ज्यादा बड़ी है। और मजे की बात यह है कि इंडिया की इकोनॉमी भी प्राइवेट जो पीपीपी है, जो, अ, पीपीपी मॉडल है, उसके अकॉर्डिंग इंडिया की इकोनॉमी भी बाकी देशों से बड़ी है, थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप देखते हैं तो यहां पर अब जो किसी टाइम पर टॉप 7 पावरफुल कंट्रीज थी, उनमें से आज के दिन इवन यूएसए से लेकर ये सारी कंट्रीज डिपेंडेंट ऑन चाइना है। यस, ये सारी की सारी कंट्रीज चाइना के ऊपर इतनी ज्यादा डिपेंडेंट हैं कि आज अगर चाइना इनकी सप्लाई बंद कर दे तो भले ही चाइना के घर के अंदर हालात खराब होंगे, लेकिन ये तो बिल्कुल ही मर, अधमरे हो जाएंगे। यस, कोरोना चाइना से फैला, ये आज भी एलिगेशन लगा रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम समझिए कि कोरोना चाइना से फैला वो एलिगेशन लग रहा है, लेकिन उस एलिगेशन के बावजूद उस एलिगेशन के बावजूद बिजनेस चाइना से अब भी वैसे का वैसे है, इनफैक्ट बढ़ रहा है। अब ऐसे हालात में आप देख सकते हैं कि क्या ये G-7 50 साल पहले जितना ताकतवर था, क्या ये उतना ताकतवर आज है?
किसी टाइम पर अमेरिका जो है वो ऑयल को और गैस को इंपोर्ट करता था, ऑयल और गैस को इंपोर्ट करता था। आज के दिन यूएसए अपने आप में ऑयल और गैस का एक्सपोर्टर है। नतीजा क्या है कि ये सारे के सारे देश अमेरिका को पहले अपना ग्राहक समझते थे, आज के दिन वो सारे देश अमेरिका को अपना कॉम्पिटिटर समझ रहे हैं। तो जो इस ऑयल और पेट्रोल के बड़े ग्राहक थे, कौन? जर्मनी, फ्रांस, इटली और उसके बाद क्या नाम है जापान, और उसके बाद कनाडा, यूएसए। इनको उठाकर देख लीजिए, यूएसए अपना ऑयल प्रोड्यूस कर रहा है, फ्रांस अपना, सॉरी जापान जो है इकोनॉमी को बहुत ज्यादा ऑयल का कंजम्पशन नहीं है, कनाडा बहुत ज्यादा इकोनॉमी का कंजम्पशन नहीं है और खुद भी थोड़ा बहुत प्रोड्यूस कर रहा है और अमेरिका का कस्टमर है। और फ्रांस, जर्मनी और यूनाइटेड किंगडम, इवन इटली भी पाइपलाइन के थ्रू रशिया से मंगा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, ऑयल कंजम्पशन अभी भी इतना नहीं है इनका। और जो मिडल ईस्ट के जो देश हैं, इनके लिए मार्केट कौन-कौन सी है? इंडिया और चाइना। प्रोडक्शन हाउस कौन से हैं? चाइना, कुछ हद तक इंडिया। तो क्या दुनिया अभी भी इस G-7 के भरोसे बैठी रहेगी, या ये एक बूढ़ा होता हुआ ऑर्गेनाइजेशन है जो अपने चरम शक्ति पर पहुंचे हुए देश चीन को टक्कर देने के लिए बैठक कर रहा है? मेरे को तो ऐसा ही लग रहा है कि बुढ़िया गए हैं, बूढ़े हो गए हैं और चीन को टक्कर नहीं दे पाएंगे। बस अब ये गांव के उन बूढ़ों की एक पंचायत है जो चिंतन मनन तो सारे मुद्दों पर करते हैं, लेकिन अब इनका सुनता कोई नहीं है, क्योंकि इनसे कहीं ज्यादा कद्दावर ताकतवर ग्रुप्स खड़े हो चुके हैं। तो सवाल अब यह उठ रहा है कि क्या इस G-7 में किसी तरीके के बदलाव की जरूरत है? और यही रीजन है ये उसके अंदर साउथ कोरिया से लेकर ऑस्ट्रेलिया से लेकर इंडिया से लेकर साउथ अफ्रीका से लेकर सारे देशों को जो भी ताकतवर नए बन के उभर रहे हैं, डेमोक्रेसीज जो हैं उनको अपने साथ मिलाने और बुलाने की कोशिश कर रहे हैं। इंडिया को तो सबसे ज्यादा बार बुलाया गया पिछले 20 साल के अंदर। तो ये डिस्कशन बहुत जरूरी है और सवाल यही है कि क्या काउंटर कर पाएंगे। आंसर है, गांव के बूढ़ों का एक ऐसा ग्रुप बन गया, रह गया है जो किसी समय पर जवान रहते थे और उनकी चौधराहट पूरे देश पूरी दुनिया में चलती थी। अब उनमें वो ताकत नहीं रही, उनसे कहीं ज्यादा जवान और एनर्जेटिक देश इस दुनिया में, बूढ़े या यूं कहें जवान और एनर्जेटिक देश इस दुनिया में बचे हुए राइज कर चुके हैं और वो इनकी अब सुनने वाले नहीं हैं। <coughs> वो इनकी अब सुनने वाले नहीं हैं। इंडिया जैसा आज्ञाकारी बेटा या यूं कहें कि एक अच्छा बेटा काम कर रहा हो, लेकिन चीन जैसा उद्दंडी गुंडा इनकी बात सुनने वाला नहीं है। तो समय के अनुसार जैसा भी चेंज होगा उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। अभी के लिए मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि इतना ज़्यादा अभी इसके ऊपर भरोसा करने की ज़रूरत नहीं है। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।